हाय हेलो नमस्कार, Pallavi's Lifestyle में आपका स्वागत है। मैं हूँ पल्लवी। आज मैं लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी, चक्का कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने इधर दही लिया है। दही मैंने रात को ही जमाने को रखा था, सुबह बहुत अच्छी तरह जम चुका है। तो मैंने इधर एक पतीला लिया है, इसके ऊपर मैंने छन्नी रखी है, इसके ऊपर मैंने एक मलमल का ऐसे कपड़ा रखा है। अगर आपके पास ये कपड़ा नहीं है तो आप इस ओढ़ने का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये पूरा दही हम इसके अंदर ऐसे डाल के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इस कपड़े के ऊपर ये दही डाल के लिया है। तो देखिए दही कितना मस्त जमा है ना। तो इस तरह से आप रात को ही दूध में थोड़ा सा दही डाल के जमाने को रखेंगे तो सुबह तक ये बहुत ही अच्छी तरह जम जाएगा। तो देखिए अब मैंने इसे कपड़े को अच्छी तरह चारों कोनों से इसे पकड़ के इसको हमको ऐसे हैंगिंग करना है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको ऐसे पकड़ के लिया है। तो इससे क्या होगा, जो हमारे दही में एक्स्ट्रा जो पानी है वो नीचे चला जाएगा। तो ये देखिए मैं आपको थोड़ा दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये पानी पूरा ऐसे नीचे जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, ये पानी ऐसे नीचे टपकता रहेगा, ऐसे हमको इसको ऐसे गांठ मार के लेना है। उस ये जो रुमाल रहता है उसका एक कोना लेके हम इसको ऐसे गांठ बांध के ले सकते हैं। अगर आपको ऐसे गांठ मारना नहीं आता तो आप एक धारे धागे से ऐसे गांठ मार के ले सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ऐसे गांठ मार के लिया है। हमारा ये पानी ऐसे नीचे टपकता रहेगा। तो इस तरह से आप ऐसे खील पे, खिड़की पे, नहीं तो ऐसे किसी जगह पे जैसे पानी टपक रहा है उस तरह टपकना चाहिए, इसलिए इसको हम ऐसे हैंगिंग करके रखेंगे। तो आपके पास अगर कुछ भी नहीं है तो आप इस तरह से ऐसे कपड़ा रख के इसके ऊपर जो कूटने का पत्थर रहता है वो इसके ऊपर ऐसे रख सकते हैं। तो आसानी से ये पानी ऐसे ही टपकता रहेगा। आप चाहे तो इसको ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से पानी टपकता रहेगा। नीचे के साइड में आप ऐसा एक बाउल रख सकते हैं, ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं, नहीं तो आप सात से आठ घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको ऐसे ही रखेंगे और मैं अभी आपको अगली प्रोसेस कल सुबह दिखाऊंगी। तो देखिए सुबह हो चुका है, अब सभी पानी निकल चुका है इसके अंदर का। तो चलिए इसको हम निकालेंगे। तो ये देखिए चक्का हमारा कितना मस्त बना है। देखिए अगर आप बाहर से लेके आएंगे तो बहुत ही ज़्यादा कीमत रहती है, घर में आप आसानी से कम कीमत में इसको बना सकते हैं। तो देख दिखाती हूँ मैं पास से चक्का कितना अच्छा बना है। तो ये देखिए कितना मस्त बना है हमारा चक्का। तो मेरे चैनल को LIKE SHARE SUBSCRIBED ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, thank you so much.